हेलो फ्रेंट्स वेलकम बेक इन एगरीकल्चर सक्सेश भानी राम डाल यूटीब चैनल फ्रेंट्स प्लांट न्यूट्रेंट्स वीडियो सेरीज के अंदर अपने दो वीडियो पहले अप्लोड कर चुके हैं यह हमारा plant nutrients video series का तीसरा वीडियो है जो आज मैं upload करने जा रहा हूं इससे पहले जो दो वीडियो थे उनके अंदर अपने डिसकस हुआ था पहले वीडियो में हमने बात किती plant nutrients क्या होता है essential plant nutrients क्या होता है इसकी जो theory थी Arnon Stout ने दी थी और Arnon ने जो revise की थी उसके डिसकस हु plant जिस form में आप टेप करते हैं यानि principal form और अप टेक क्या है उसका source क्या है कहां से यह मिलता है और कौन से scientist ने कौन से year में discover किया था और plant का जो dry weight है उसके basis कितना concentration plants के अंदर होता है यह discussion हुआ था उसके अलागा हमने second video में hidden anger के बारे में बात की थी और law of minimum की बात की थी ज dust in wall ली बेगने दिया था आज के इस वीडियो में अपने जो plant nutrients है उनके function क्या है उनके deficiency symptom क्या है और toxicity से क्या problem होती है उस पर discuss करेंगे तो सबसे पहले अपने इन में लेते है nitrogen nitrogen है जिसको primary nutrients में रखा जाता है सबसे पहले अपने इसके function की बात करें पहले अपने comment से discussion tricks भी रहती है plant nutrients के लिए जिनको अपने कई बार क्या होते कई चीजें पड़ी नहीं होती है फिर भी plant nutrients में अपने logic basis principal basis उनको सही कर सकते हैं तो वो भी हम साथ साथ discuss करते जाएंगे देखो nitrogen जो है वो क्या है carbon hydrogen और oxygen and sulphurs है इनके साथ मिलकर amino acid formation करता है और amino acid है वो protein formation का का काम करते हैं देखो जो amino acid है वो protoplasm formation के काम आते हैं जो cell division के लिए site या platform त्यार करते हैं cell division के लिए site formation का जो काम करेगा वो nitrogen करता है nitrogen बहुत सारे amino acid का content होता है जो आगे चलकर protein बनाते हैं all plants enzymes are made of the proteins जो जितने भी plants के enzymes होते हैं protein से बने होते हैं nitrogen is need for all of the enzyme reaction in air plants देखो जो सभी enzymes हैं उनके reaction के लिए plant एक essential components है तो enzyme के activities के लिए यह enzyme को अपने बोल दें के active करने के लिए एक principal nutrients है उसके लाए nitrogen is a major part of chlorophyll chlorophyll का एक major part होता है देखो यह यहां पे मैंने chlorophyll का formula mention कर रहा है देखो यहां carbon hydrogen oxygen यह तो structural nutrient है उसके लाए chlorophyll formation में nitrogen magnesium का main role रहता है तो हमारा यहां पे discussion चल रहा है nitrogen का तो यह chlorophyll का main part होता है जो photosynthesine करने के लिए necessary होता है nitrogen होता है वो vegetative growth को increase करता है देखो प्लांट के अंदर ratio matter करता है calcium and nitrogen ratio अगर हम calcium nitrogen ratio की बात करें, अगर nitrogen होता है, nitrogen अधिक होता है, तो vegetative जो growth होती है, वो ज़्यादा होती है, और calcium ratio ज़्यादा होता है, तो fruit ज़्यादा आता है, production ज़्यादा आते हैं, तो nitrogen है, वो vegetative growth का काम करेगा, उसके अलावा यह क्या करता है, जो grain होते हैं, seed होते हैं, उनको सोप्ट करने का काम करता है उनको सोप्ट बनाता है जहां भी सोप्टनेस की बात आ जाए वहां नाइटोजन की ही बात आती है जिसे में बात करूलिफी वेजिटेबल होती है तो वह सोप्ट यानि सरा खाने में सोप्ट होगी तो डेलेसिस होगी जायर सी बात है तो विलिफी लेजीटेबल में भी जो softness लाता है, वो nitrogen लाता है, grains है, उनकी अंदर भी softness लाता है, वो nitrogen लाता है, nitrogen is a necessary components of several vitamins, बहुत सरे vitamins के लिए nitrogen एक essential components है, nitrogen क्या करता है, improve the quality quantity of dry matter in leafy vegetables and protein in grain crops, देखो, जो grain crops है, उनमें protein concentration बढ़ाता है, और जो leafy vegetable है, उनके production को increase करता है और लिफी वेजिटेबल में softness लाता है अब यह तो एक हो गई अपने scientific ली बात अब मैं सीधा आपको एक basic terms में बात कुने देखो अमेसा ध्यार को nitrogen क्या करता है वेजिटेटिव ग्रोथ को बढ़ाता है अगर वेजिटेटिव ग्रोथ जरूर से ज़्यादा हुई तो production होगा वो क्या होगा कम होगा तो इसलिए carbon जो सोरी यहां पर मैंने कल्सिम लिख दिया था carbon nitrogen ratio लिखना था carbon nitrogen ratio की बात कर रहे थे अगर nitrogen ज़्यादा होता है तो वेजि हो जाएगा और crop logging की problem देखने को मिल जाएगी तो यहां पर अपने साह साथ में nitrogen toxicity भी हमें समझ में आना चाहिए भी ठीक है एक प्रोपर वेजिटेटिव ग्रोथ के लिए nitrogen हमें sufficient quantity में adequate quantity में जुरूर पढ़ती है लेकिन जुरूर से ज़्यादा अगर nitrogen हो गया तो क्या हो जाएगा ग्रोथ जादा हो जाएगी ग्रोथ जादा हो जाएगी तो production कम होगा उसके लावा जो stem होता है वो soft हो जाएगा crop logging की problem हो जादे देखने को मिलेगी यह toxicity का effect होता है उसके लावा देखो दूसरी चीज़ अपने यहां देखें nitrogen जो होता है chlorophyll का पार्ट होता है nitrogen toxicity होई तो plants के अंदर dark green color भी देखने को मिलता है length भी ज्यादा देखने को मिलेगी जिससे crop logging देखने को मिलेगी production कम देखने को मिलेगा और उसके लावा क्या है darkness भी ज्यादा होता है जुरूर से ज्यादा होगा adequate quantity से ज्यादा होगा जिसको अपने toxicity बोलते हैं तब क्या problem अमेसा क्या हो जाता है कम हो जाता है nitrogen toxicity sugar का concentration कम हो जाएगा अब आपसे चाहिए क्यों है sugar cane कूछ ले sugar pen sugar cane में nitrogen toxicity का क्या effect पड़ाता है तो अपने सीधा बोलेंगे कि TSS content कम हो जाता है यानि sugar percentage कम हो जाता है वहीं पे अपने carbohydrate accumulation के संग्रण करने वाली फसलों पे क्या पड़े स्कार्च होगा उसका accumulation कम होगा तो यह किसकी होगी toxicity का effect पड़ता है दूसरी जब nitrogen ज्यादा होता है तो वेजिटेटिव ग्रोथ ज्यादा होती जाती है तो जो crop की maturity आती है वो लेट आती है अगर nitrogen toxicity है तो crop maturity हमेसा लेट आती है इस बात को ध्यान रखना आगे अपने phosphorus और पोटास के साथ 20 को इंटरलेट करना है इस बात को तो nitrogen है उसकी toxicity होगी तो क्या problem होगी maturity देरी से आएगी अब maturity देरी से आएगी तो अगली crop पर क्या पड़ेगा effect पड़ेगा next is जब nitrogen अपने एक चीज़ पड़ चुके है nitrogen अगर ज्यादा होता है तो क्या होता है softness आती है और tragedy क्या होगी ज्यादा आएगी तो softness ज्यादा आजाती है nitrogen होने से अब plants में अगर softness ज्यादा आएगी तो insect और disease का attack easily हो जाएगा इंसेक्ट है डिजीज है वो easily penetrate करेंगे तो nitrogen की toxicity से क्या होता है insect best disease का attack क्या होगा ज्यादा होगा क्योंगी softness आगी generally rotting जैसे भी problem क्या होगी ज्यादा होगी जैसे बहुत सारी crops के अंदर अपने बात करते हैं जैसे mango mango का जो tip portion होता है आगे वाला भाग होता है जिसको अपने नोज बोलते हैं देखो पहली बात तो जो cell bowl होती वो calcium की बनी होती वो आगे अपने डिसकस करेंगे दूसरी है कि calcium deficiency और nitrogen toxicity से होता है तो बहुत तरह के ऐसे disorder देखने को मिलते हैं बहुत तरह के ऐसे plants में abnormal की देखने को मिलती है कि nitrogen की toxicity से softness आ जाती है और softness से rotting start हो जाती है तो यह nitrogen toxicity का effect पढ़ता है मैं दुबारा से repeat करना चाहता हो nitrogen toxicity adequate quantity में nitrogen होगा तो proper vegetative growth होगी यानि पूरी मातर में होगा तो ज्यादा होगा तो vegetative growth ज्यादा हो जाएगी तो production कम होगा क्योंकि carbon का ratio कम हो जाएगा nitrogen बढ़ जाएगा दूसरा जुरूर से ज्यादा जब crop की height पहुंच गई है और उसका stem कमजोर हो जाएगा nitrogen की विजए से तो crop logging फसल गीरने की समस्याब हो जाएगी अगर गर इसी plants में nitrogen की toxicity बढ़ गई है तो उसमें TSS total soluble solid यानी sugar concentration क्या हो जाएगा कम होगा जिनमें carbohydrate accumulation होता है उनमें carbohydrate कम accumulate होगा जैसे tuber problem में tuberization क्या हो जाएगा कम हो जाएगा उसके अलावाद ज्यादा softness आने की वजए सो fruit और vegetable में अब disease और insect का attack तो ज्यादा होगा यहोगा प जो उनकी self life और storage life है वो जाएड़ सी बात है कम होनी है disease insect pest पर इनका attack क्या होना है ज्यादा होना है तो यह nitrogen की toxicity का effect रहता है अब मैं बात करो nitrogen की deficiency देखो nitrogen proper vegetative growth करवाता है अगर nitrogen की deficiency हुई तो कमी हुई तो nitrogen की proper vegetative growth नहीं होने वाली plant की height छोटी रह जाएगी यानि plant कैसा र nitrogen deficiency है दूसरा देखो nitrogen है वो plants के अंदर बहुत ज्यादा मुबाइल है लेकिन हम तो यह plants की बात करें plants में बहुत ज्यादा मुबाइल है तो इसकी deficiency के जो symptom है वो old leaf पर दिखेंगे नीचे की पतियों पर दिखेंगे और जो नीचे की पतियां होती है उन पर symptom कैसे दिखते है देखो जैसे मान लो कि यह leaf है यहाँ पर इसमें yellowing दिखना start हो जाएगी yellowing क्यों दिखेंगी chlorophyll का main source है अगर nitrogen की deficiency होई तो क्या होगी chlorophyll नहीं बनेगे proper chlorophyll नहीं बनेगे तो उसको अपने क्या बोल देंगे chlorophyll बोल देंगे कि उसमें 20 से chlorophyll को क्या बोलते हैं chlorophyll को क्या बोलते हैं chlorophyll को देखने को मिलेगी कहां पर देखने को मिलेगी सिरुवाती वस्ता में जो ज्यादा मोबाइल होते हैं प्लांट्स के अंदर उनके kite Unbelievable पे दिखते हैं अוד बोले थो पोदे की नीच ली पतियों पर दिखते है तो यह पतियां धीरे धीरे पूरी की पूरी पिली पढ़ जाएगी पुरानी जो पतिया नीचे वाली पतिया है पर क्या होता है ये पतिया नीचे जढने लग जाती है, ये ही nitrogen deficiency का main symptom होते हैं, तो यहाँ पे हम deficiency की भी बात कर चुके हैं और toxicity की, उसके अलावा देखो एक चीज और होती है, अगर nitrogen की कमी होगी, तो उसमें ज्यादा कुछ vegetative growth नहीं होने वाली ये plants के अंदर, तो plant क्या हो जाएगा, early mature हो होता है, fruit और vegetable में shortness आ जाती है, उनकी storage life कम होती है, उनमें रोटिंग बहुत ज्यादा होती है, sugar content क्या हो जाता है, कम हो जाता है, और tuber crop होती है, उनमें tuberization क्या होता है, कम होता है, तो ये nitrogen की deficiency function और toxicity की हम बात कर चुके हैं, यहाँ अगर हम थोड़ा सा diagramatically देखना चाहें, तो nitrogen की deficiency है, वो हमेशा orderly पर देखने को मिलती है, जो नीचे की पतियां होती है, उनको अपने क्या बोलते है, orderly, जैसे यहाँ से नीचे नीचे की पतिया, उनको अपने orderly बोलेंगे, तो symptom orderly पर दिखेंगे, वी safe की देखो, ये yellowing है, ये कैसे safe की देखने को मिल रही है, आपने को देखने को मिलेगी, अब nitrogen की deficiency starvation disorder हो जाता है, जो nitrogen deficiency है, buttoning in call crops, buttoning क्या होता है, जो head होते है, cabbage में, या अपने card में बोलेंगे, जो, sorry, cauliflower में बोलेंगे, card का side चोटा रहे गया है, या cabbage में बोलेंगे, head का side चोटा रहे गया, तो उसको button बोलेंगे, चोटे रहे इस deficiency से होती है, और कई बार जो early variety उनको late लगाने पर, अगेती किसमें देरी से लगाने पर, देखो जो किसमें होती है, जो जनुरी में पकनी है, जनुरी में पकनी है, उसके लगाने का सही time था, mid October, लेकिन हमने number first week में लगाई है, तो 15 days अपने कम होगे, ripe तो वो, sorry, mature तो कब हो जाएगी, जनुरी में हो जाएगी, लेकिन उसके लिए duration कम बचा, तो proper growth नहीं कर पाएगी, उसका side छोटा रहा जाता है, जिसको buttoning बोलते हैं, तो buttoning in cabbage बोलेंगे, तो buttoning in cabbage और nitrogen deficiency और जो अगली variety है, उनको late लगाने की विज़े से होता है, तो यह हमारे nitrogen की बात हो चु उसके अलावा, फासफोरस से देखो, development of the healthy root system, root development के लिए फासफोरस मेचर होता है, जो exam को cover करने वाले क्योसन है, उनमें से एक क्योसन आईए, फासफोरस रूट डेवलमेंट के लिए फासफोरस बहुत जरूरी होता है, नॉर्मल सीड डेवलमेंट करने के लिए भी जरू कि युनिफॉर्म कर्द मैचरटे के लिए भी जुरूरी होता है, हमने नैटोरस के लिए क्या बात की थी, नैटोरस की अगर डेफिशेंजन होती है, तो मैचरेटी अर्ली आ जाती है, नैचरेजन की टॉक्सीटी होती है, देरी से आधी हिए, लेकिन फासफोरस का जश्ट अगर पॉटास की deficit है तो crop maturity देरी से आएगे और पॉटास की toxicity है तो crop maturity क्या हो जाएगी जल्दी आ जाएगी तो फास फॉरस और पॉटास दोनों ही क्या करते हैं nitrogen की अपोजिट काम कर रहे हैं लेकिन यहां पे सबसे ज्यादा जो इफेक्ट पढ़ेगा फासफरस और पोटास में वो पोटास का ज्यादा इफेक्ट पढ़ता है अलांकि ठीक है फासफरस uniform maturity के लिए ठीक है लेकिन अगर डेफिशेंसी है नाइट पोटास की तो लेट मैचुरिटी आएगी और फासफरस की डेफिशेंसी है तो लेट maturity आएगी toxicity है तो क्या होगा लेट मैचुरिटी आएगी तो पोटास है वो नाइट्रोजन की जस्ट अपोजिट काम करता है तो अपने बोल सकते हैं नाइट्रोजन की डेफिशेंसी और पोटास और फासफरस की toxicity अगली मैचुरिटी लाती है और नाइट्रोजन की toxicity और फा करते हैं इसके आपने फास Paras features की बात करें photosynthesis रेश्पायरेशन है और जो भी Metabolic Activity है उनके अंदर ये major role play करता है जैसे जो आपने बात करें की photosynthesis बगिरा होता है तो energy transportation और formation किस पौंब में होता है एडिनोसेंट ट्राइफास्पेट तो लगा हुआ है तो जाइड़ सी बात है फासफोरस क्या है, energy transfer के अंदर major nutrients है, इसलिए इसको energy currency भी कहा जाता है, plant के energy currency है, वो फासफोरस को कहते हैं, यह energy produce करने में helpful है, इसलिए इसको key of life भी बोल दिय जाता है कि वी रहते हैं उनके बढ़ाता है उनको बढ़ाता है में ली फैक्टर रूडल है या फिर नाइटोजन सेट को इंकरीज करता है डिजीज और इंसेक्ट पेस्ट के लिए भी रसिस्टेंट जनरेट करता है लेकिन ज्यादा जो रसिस्टेंट जनरेट करता है वो पोटास करता है पोटास का इफेक्ट ज्यादा होता है अब अपने बात करें फासफोरस की डेफिशेंसी क्या हो देखो फासफोरस की अंदर highly mobile nutrients है highly mobile nutrients के जो symptom होते हैं वो only पे दिखते हैं और जो purple color है वो इसकी deficiency का main symptom होता है उसके अलावा देखो फासवर्स deficiency से अपने पहले बात किती है maturity है वो लेट होती है poor seed formation होता है fruit development भी कमजोर होता है उसके अलावा देखो फासवर्स deficiency से spar जाती है देखों जो sparнова low digo ch헌 देखों करना इस Subscribe कि ग्लोरीज्व से आती है लेकिन जो घंगब है उसके है उसके अंदर जो Confederates Detroit source को जाती है अब है आता सब्सक्राइबMA कर किने देखने को मिलती है अब अपने toxicity की बात करें अगर फासफोरस की toxicity हो जाती है कुछ माइक्रो न्यूटेंट जिसे आईरन जिंग और मेगनेशियम की कमी हो जाती है और पार्टिकुलरी जो deficiency सबसे ज़्याद़ देखने को मिलती है फासफोरस की toxicity से वो calcium deficiency deficiency देखने को मिलती है तो यह हमारा फासफोरस का discussion हो गया है फासफोरस की deficiency से sickle leaf disease disorder हो जाता है जो फासफोरस deficiency से देखने को मिलता है नेक्स्ट अपने बात करें potas यह भी macro nutrients में primary nutrients है देखो यह ionic form के अंदर रहता है cell के अंदर और बहुत सारे जो organic compound है उनकी develop करने में इसकी main जो role रहता है और किस सीजों के लिए responsive होता है regulation of water देखो water plants के अंदर जो water balance बनाने में potas क्या होता है potas देखो water यह water balance बनाने का काम करते हैं chlorine को तो अपने automatic agent बोलते हैं potas भी क्या करता है water balance बनाने का काम करता है disease resistant insect resistant pest resistant जहां भी आ जाएं वहां पे major जो होता वो potas होता और उसके बाद में थोड़ा phosphorus भी होता है लेकिन जो major होगा वो कौन सा होगा potas होगा disease resistant की insect resistant की potas पेस्ट resistant की उसके अलावा environmental जो adverse condition है या problematic soil है acidic soil है saline soil है इनके लिए भी tolerant generate करने का काम को करता है potas करता है उसके अलाव potas के लिए आप एक चीजों और mind में रखिए कि potas quality से related है plants के अंदर जो quality generate करता है वो potas generate करता है stream को strength देता है उसके अलावा जो seed वगेरा होता है grain वगेरा तो उसमें vigorousness लाता है यानि उसके ओज को बढ़ाता है तो disease resistant कर रहा है stream को strength दे रहा है vigorousness बढ़ा रहा है तो इससे quality आएगी तो quality बोले तो potas quality वाला कोई भी वाड आजाए तो समझे लो कि वो potas से related है उसके अलावा देखो potas synthesis में participate करता है मैंने अभी बात की थी environment adverse condition के लिए टोलरेंट जनेरेट करता है winter hardiness जनेरेट करता है यह भी तो environmental adverse condition है protein synthesize का काम करता है प्रोक की quality जहां भी quality सबद आ जाए वहां पे अपने potas की बात करेंगे जैसे nitrogen होता है वो क्या करता है storage life कम करता है पोटास है वो storage life को increase करता है वैसे potas और phosphorus nitrogen के जस्ट अपोजिट काम करते है अपोजिट का मतलब यह नहीं है कि यहां पे अपने विप्रीट है हम जनरली याद रखने के लिए बात कर रहे हैं तो क्या है कि potas है वो storage life को increase करेगा उसके अलाव potas to meta closing और opening जो प्रंड रंद रहां के खुलने और बंद रखने को नियंतुरित करता है इसलिए plants की जो traffic police बोला जाता है वो potas को बोला जाता है जो potas की deficiency है उसका major symptom होता है वो leaf scratching होता है देखो यह यहां पे leaf के किनारे पूरी तरह से जूल सके है इसको अपने leaf scratching बोलते है potas plants के अंदर highly mobile में आता है इसके symptom old leaf पे देखने को मिलते है और यह देखो यहां पे scratching देखने को मिलती है तो इसे deficiency scroaching देखने को मिलेगी उसके इलावा जो seed और fruit है वो small size के रह जाएंगे और अगर इसकी deficiency होगी तो disease insect pest का टेक ज़्यादा होगा environmental address condition का भी क्या होगा ज्यादा effect होगा ज्यादा तर आपको जो potas की deficiency है वो कहां पर देखने को मिलेगी अगर sandy soil है और वो acidic nature की है calcium magnesium ज्यादा है तो potas deficiency देखने को मिलती है अगर potas की toxicity हो जाती है तो क्या होता देखो जैसे plant के अंदर carbon nitrogen ratio मेटर करता है वे सही calcium और potas ratio भी करता है अगर potas की toxicity हो जाती है these notoriety deficiency और toxicity ऑफ बात होगी अब potas की deficiency से कुछ disorder हो जाते है जिसे improper branch pilling in banana यह potas deficiency से होता है यहां पर डिशोडर की बात करेंगे तब बात करेंगे कई पर देखा होगा टमाटरे से एक साइट से पीला सपर जाता है उसमें छोटे-छोटे से पीले-पीले नरंके दब्बे देखने को मिलता है तो यह पोटास डेफिशेंसी निचेशन भी हो जाते हैं केल्सियम में जाता है यह कंट्रोल करता है अब इस बात से बहुत सारी चीजेए देखो कलेक्सी एंट्रोट है बिलोसम एंट्रोट है बहुत सारी तरह के डिसॉडर आपको क्रॉप्स में देखने को मिलते हैं तो उनके अंदर क्या होता है cell wall कमज़ोर होती है cell wall कमज़ोर या तो calcium deficiency होती है या nitrogen toxicity से यह बात आपको दिमाग में रखनी है उसके अलावा calcium बहुत सारे जो enzyme है उनको activate करने का काम करते हैं लेकिन यहां major question जो बनता है exam में वो यहीं से बनता है cell wall formation cell wall की plasticity और probability को कंट्रोल करता है उसके अलावा बहुत सारे जो plants के अंदर organic acid बनते हैं उनको detoxifying या neutralize करने में भी calcium का important role होता है calcium is essential for seed production in peanut जो मूंफली होती है उसके अंदर seed production के लिए बहुत जुरूरी है अगर calcium की deficiency होती है तो मूंफली अंदर से खाली रह जाती है जिसको अपने popping बोलते हैं तो popping जो होती है calcium deficiency से होती है calcium indirectly asset in the improved grow filled by the redition soil acidity when the soil are lining lime material में calcium होता है soil acidic nature की होती है तो उसको improve करने में भी calcium का का काम रहता है calcium की deficiency क्या होगी poor growth होगी root जो होगी जड़ होगी वो काली पढ़ जाएगी और उसमें sudden start हो जाएगी देखो calcium क्या है वो plants के अंदर properly immobile है सबसे अधिक immobile calcium होता है तो calcium की deficiency के जो symptom दिखते हैं वो हमेशा apical bud पे दिखते हैं बोरोन और calcium दोनों ही plants के लिए अंदर immobile है लेकिन सबसे ज़्यादा जो immobile होता है वो कौन सा होता है calcium होता है तो इसकी जो terminal bud होती है वो क्या होती है proper growth नहीं कर पाती है और उसके अंदर hooking structure बन जाती है यानि इस तरह की structure बन जाती है आगे अपने डाइग्राम में तो को यह calcium deficiency का main symptom होता है calcium की deficiency हमेशा apical bud पे दिखती है और calcium की deficiency से जो tip होती है वो hook की structure बना लेगती है जिसको hooking बोला जाता है अब देखने को मिलती है उसके अलावा ऐसीड चोइल होती है उसमें ही calcium का level क्या होता है लो होता है और और ज्यादा को विशेश इफेक्ट देखने को नहीं मिलता है calcium की deficiency वैसे ज्यादा तर field में ज्यादा note नहीं की जाती है लेकिन फिर भी ऑगर calcium की toxicity हो जाती है तो pore to ask की deficiency देखने को मिलती है अब देखो calcium की अपने deficiency बता लिए है कि ये tip portion पे अब केल्सिम की डेफिसेंसी से बहुत तरह उसे की डिषोडर है एक हुँ कर दिए मैशूर ऑवरी है, उसके सबसे ज्यादा ते बाद बोर्ओन और केल्सियम टेफिजंसी तो क्येल्शियम और बोर्ओन के जो सिंटम है डेफिशंशी के वह एपिकल पढ़़ पर दिखेंगे और उसके बा सब से ज्यादा फूरुट तो फ्रूट में देखो बहुत सारे disorder देखने को मिलेंगे अपने सबसे पहले अपने बात करें क्लेक्सी एंट रोट इंग्रेप्स और पर्शिमॉन अंगूर वैब पर्शिमॉन का क्लेक्सी एंट रोट यह calcium deficiency से होता है यहां पर डाइग्राम किर में नहीं दिया है लेकिन बिटbayर में अपने बात करेंगे अंगूर बगकेर हैं उनका ये पार्ट हो ता उसमें हो जाते 양 इसको क्लेक्सिंग निप्ल्स आपल में ऐसे कडवे से दब सबन जाते हैं और उसमें एक क्रणिगने को मिलती यह हैं यह कालस एंड। कमेंट में कैल्सियम डिफजेंस सोह हुँटा है किल्लो का मतलव है यहां पर जो किरा होता हो जाता है जिसने की बहुत वर सकता है तो सोपत औहने क्यों ही फिलो बोलतेबं ये भी कैल्सियम डिफेशेंसिश होता हूता है, ृतरों में बहुत साथे क्रूम ऑनितट हौता हैं क्यलसियम डिफेशेंसिश होता है, उसके साथ साथ लाउमसर सप्लाइ की विज़े से भी हो जाता है जो एरोपियन केरेट होता है उनकी अंदर क्या होता है यहाँ पर ऐसे चोटे-चोटे से कट से लग जाते हैं जिसको जो एकल्सियम डेफिशेंसी और नाइटोजन की टॉक्सिसिटी से और सॉयल मैस्टर इंबैलेंस के कारण होता है यह भी सेलवल कमज़ूर होने की वजह से कालीफलावर बीट टॉबेकों किसी में बीटीपुकिंग और पिछे डियाग्राम भी अपने बात की कल्शियम डेफिशेंसी होगा ब्लॉसम एंड रोट हमने पिछे टॉमेटों में बात किया सेम का सहीं डिसोडर है यह भी कल्सियम डेफिशेंसी हाई टेम्प्रेशरी र अगर दोस्तों वीडियोज पसंद आ रहे हैं तो सेर कीजिए लाइक कीजिए और चैनल को सस्क्राइब कीजिए थैंक्यू